नमस्कार, आप देख रहे हैं Uttar Pradesh Times और मैं हूं आपके साथ ज्योति मिश्रा। भारतीय प्रशासनिक सेवा में पुणे की ट्रेनी आईएएस पूजा खेड़कर द्वारा फर्जी दिव्यांग प्रमाण लगाए जाने का मामला थमा नहीं कि अब इन्हीं विवादों के बीच यूपी के एक और आईएएस अभिषेक का नाम भी इसमें जुड़ गया है। चलिए जानते हैं क्या है पूरा मामला। यूपी के एक चर्चित आईएएस ऑफिसर हैं जिनका नाम है अभिषेक सिंह। गर्लफ्रेंड के दिल तोड़ने पर यूपीएससी से जुड़ने वाले आईएएस के रूप में फेमस अभिषेक सिंह के बारे में चौंकाने वाली बातें सामने आई हैं और वो ये है कि इन्होंने यूपीएससी में सिलेक्शन के लिए फर्जी सर्टिफिकेट लगाया था। अभिषेक सिंह पर आरोप है कि उन्होंने यूपीएससी में चयनित होने के लिए गलत जानकारी दी थी और आरक्षण के जरिए आईएएस का मुकाम हासिल किया। संघ लोक सेवा आयोग की सिविल सेवा परीक्षा पास करने में आरक्षण का सर्टिफिकेट लगाने की बात सामने आई है। उत्तर प्रदेश कैडर में आईएएस बनने में फर्जी सर्टिफिकेट लगाने की बातें खुद अभिषेक सिंह के कानों तक भी पहुंची है, जिनका अभिषेक सिंह ने 13 जुलाई 2024 की शाम को सोशल मीडिया पर पोस्ट शेयर करके जवाब भी दिया है। वर्ष 2011 बैच के आईएएस अधिकारी रहे अभिषेक सिंह ने pooja khedkar विवाद सामने आने के बाद सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर किया था, जिसमें उन्होंने प्रशासनिक चयन प्रक्रिया में अधिक पारदर्शिता और उत्तरदायित्व की मांग की थी, जिसके बाद कुछ यूजर्स ने उनकी चयन प्रक्रिया को लेकर ही कमेंट्स करना शुरू कर दिया। उन पर यह तक आरोप लगा दिया कि उन्होंने भी यूपीएससी में चयन के लिए फर्जी सर्टिफिकेट लगाए थे। वो विकलांग नहीं है, लेकिन आईएएस परीक्षा पास करने के लिए उन्होंने फर्जी सर्टिफिकेट का इस्तेमाल किया। अभिषेक सिंह ने इस तरह के आरोपों का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर जवाब लिखा, जिसमें उन्होंने अपने विरोधियों पर जमकर निशाना साधा है। अभिषेक सिंह ने लिखा, वैसे तो मुझे किसी आलोचना से कोई फर्क नहीं पड़ता, पर यह मेरे जीवन काल में पहली बार है जब मैं अपने आलोचकों को जवाब दे रहा हूं, और वो इसलिए क्योंकि मेरे हजारों समर्थक मुझसे कह रहे हैं कि आप जवाब दे, नहीं तो हमारा मनोबल टूट जाएगा। अंत ये मेरा नैतिक कर्तव्य है कि मैं सच्चाई सामने रखूं जिससे उनका भरोसा ना टूटे। तो ये जवाब मेरे समर्थकों को समर्पित है, ना कि आलोचकों को। पूर्व आईएएस अभिषेक सिंह ने लिखा कि जब से उन्होंने आरक्षण के पक्ष में आवाज उठानी शुरू की है, आरक्षण विरोधियों की पूरी सेना ने सब काम छोड़कर उन पर मोर्चा खोल दिया है। उनको ये बात हजम नहीं हो रही है कि जनरल कैटेगरी का लड़का आरक्षण के पक्ष में कैसे बोल रहा है। उन्होंने ये भी कहा कि अपने पूरे खानदान में मैं एक लौता आईएएस में चयनित हुआ हूं। अभिषेक ने कहा, भविष्य में मुझ पर आरोप लगाने से पहले दो बार सोच लेना। मैं कोई छुई मुई नहीं हूं जो डर के बैठ जाऊंगा। अपनी प्रतिभा, अपने आत्मविश्वास और अपने साहस के दम पर चलता हूं, किसी के बाप के दम पर नहीं। मैंने अपने जीवन में जो कुछ हासिल किया है अपने दम पर हासिल किया है, किसी आरक्षण के दम पर नहीं। पूर्व आईएएस अभिषेक सिंह ने कहा कि पहले तो आपने मेरी कास्ट पर ही सवाल उठाया और कहा कि मैं झूठा सिंह हूं, फिर आपने कहा कि मैं अपनी नौकरी वापस मांग रहा हूं और अब कह रहे हैं कि मैंने नौकरी आरक्षण से ली है। मैं आपसे बड़ी विनम्रता पूर्वक एक बात कहना चाहता हूं। अभिषेक सिंह अपने पुरुषार्थ, कर्मठता और साहस के लिए जाना जाता है, किसी की कृपा के लिए नहीं। मैंने अपने जीवन में जो कुछ हासिल किया है अपने दम पर हासिल किया है, किसी आरक्षण के दम पर नहीं।
पूर्व IAS अभिषेक सिंह मूल रूप से जौनपुर के रहने वाले हैं। उनके पिता कृपा शंकर सिंह भी यूपी में IAS रहे। अभिषेक उस समय चर्चा में आ गए थे जब वर्ष 2022 में उन्हें गुजरात विधानसभा चुनाव में निर्वाचन आयोग की ओर से प्रेक्षक बनाया गया था। इस दौरान उन्होंने सरकारी कार के आगे फोटो खींचकर सोशल मीडिया पर डाल दिया, जिसके बाद उन्हें प्रेक्षक से हटा दिया गया था। गुजरात से लौटने के बाद वो वापस यूपी कैडर में आ गए। इससे पहले अभिषेक को वर्ष 2015 से तीन साल के लिए दिल्ली प्रतिनियुक्ति पर भेजा गया था। इसके बाद इसे दो साल के लिए और बढ़ा दिया गया, लेकिन इस दौरान वो मेडिकल लीव पर चले गए। दिल्ली सरकार ने अभिषेक को मूल कैडर यूपी में वापस भेज दिया। लंबे समय तक उन्हें ज्वाइन नहीं किया गया। बाद में 30 जून 2022 को ज्वाइन किया गया। इस दौरान उनको कुछ समय के लिए सस्पेंड भी किया गया। बाद में उन्होंने वर्ष 2023 में इस्तीफा दे दिया। अब वो सामाजिक और राजनीतिक रूप से काफी सक्रिय है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। यूपी से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Uttar Pradesh Times. धन्यवाद।